अपके बहुत सारे कमेंट्स आरे थे हैं मेरे वाटसप में मेरे फेस्बूक इंस्टा आप लोगे कमेंट्स आरे थे कि सर हमारा जो 25 तारी को टेबलेट स्मार्टफोन बटने वाला था तो क्या होगा किसको मिलेगा अभी तक हमारे इनुश्येटिस से में कोई आप दे सकता हूँ इसके लिए मैंने सुचा कि आपके साथ इस तरह से वीडियो में आ करके आपको एक एक चीज़ कंफरम करवा सको ओके मेरे दोस्त तो चलो श्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करते हैं जो 25 दिसंबर को कहा गया था कि आपके जो टेबलेट स्मार्टफ होगा आपका जनवरी में視़ाण और इस तरह से तीन चलो में आपका बटने वाला और उर पहले चलूमें केवल लगन वीनुरू 학 together 001 उन नुर्श्यटी के बच्चो Commonwealth सबसेरे ज़ोगों ने थाए इस मुले woke फेक है, लेप्टाप आपको नहीं मिलने वाला है गौर्मेंट ने जो decide क्या है वेकि वह टेबलेट एंड स्मार्टफोन है लेप्टाप की कहीं भी बात नहीं किया है तो जो भी आपको इस तरह से बता रहा है तो टेबलेट और स्मार्टफोन उनको मिलेगा जो इस वर्ष अंतिम वर्ष में है आपके जो PG colleges होगे या फिर आपके under graduation है आप graduation कर रहे हो या फिर post graduation कर रहे हो उनकी केवल अंतिम वर्ष के चात्रों को सबसे पहले दिया जाएगा जानि कि जो पहला चरड़ में आपकी स्मार्टफोन और टेबलेट बटने वाले वो केवल और केवल इसको बटेंगे अंतिम वर्ष के चात्रों को और इसके लिए भी सरते हैं कि जो जिसको भी मिलने वाला है उनको क्या करना होगा सबसे पहले उनकी जो fees है उनको pay करना पड़ेगा जिनका fees नहीं pay रहेगा पूरी तरह से payment नहीं रहेगा उनको नहीं मिलने वाला है और इसके लिए सबसे पहले जिन भी बच्चों को मिलना है उनको notification बेस दिया गया है उनको बता दिया गया है उनके colleges के द्वारा कि हाँ आपको मिलना है आपको second चरण में या third चरण में मिल सकता है अभी उसके लिए कोई भी चीज़ नहीं कि गई है इसके बाद मैं इस वीडियो में आपको पूरा detail बे बताने वाला हूँ एक चीज पूरा दिखाने वाला हूँ नियूस वाला क्या कह रहे है किस तरह से का official है वो सारा कुछ मैं दिखाऊंगा तो वीडियो में अंतक बने रहे हैं जिसे कि आपको और भी चीज़ें किलियर हो सकती है तो देखो बात क्या गया है DG सकती portal है जिस पर पहली लिष्ट जारी किया गया है कि किन को स्मार्टफोन प्रथम चरण में मिलने वाला है कोई अभी तक clear जो है नहीं कहा गया कि किसको स्मार्टफोन मिलेगा किसको टेबलेट मिलेगा किसको नहीं मिलेगा तो सबसे पहले जान लो कि वल अंतिमोर्स वालों को मिलेगा और लखनाओं उस से related या लखनाओं के अंतरगत जितने भी colleges आ रहे हैं जितने भी universities आ रहे हैं उन्हीं को मिलने वाला है और दूसरे जो आप जिले हैं उस जिले को हम second चरण में सोच सकते हैं कि second चरण में आप तक कोचेंगे अब second चरण में भी किन-किन जीलो को cover किया जाएगा कोई अभी clarification नहीं है इस पर ले करके और थर चरण में यानि क्यूंकि आपको पता है UP बहुत बड़ा है बहुत सारे बच्चे हैं बहुत सारे लोगों ने इसमें एड़िशन लिया हुआ है तो इतना सारा smartphone इतना सारा tablet बाटना है तो टाइम तो लगेगा और उसके लिए एक साथ पूरी भीड भी नहीं लगा जा सकती कि एक जगा पर ही स्टार्ट कर दिया गया बाटना तो चीजे ये है तो इस तरह से चीजे हैं और भी चीजे जानने के लिए वीडियो में अंतक बने रही है हम आपको आईए थोड़ा सा नियूस के तरफ लेकर के चलते हैं कि क्या चीजे आपके वेरिफिकेशन के रूप में कही जा सकती है तो दोस्त आप यहाँ देख सकते हैं डीजी पोर्टल पर छात्रों की प्रथम सूची जारी की गई है मुखमंत्री योगी अधितनात के द्वारा उत्तर प्रदेस में फ्री टेबलेट और स्मार्टफोन योजना को अंतिम रूप देने के लिए डीजी पोर्टल सकती को भी लांच की गई है जिसके माध्यम से सभी छात्र छात्राओं को आलेन आवेदन करने का मौका मिलेगा जिसके माध्यम से वह अपनी सूची भी देख सकते हैं वे प्रथम सूची में सामिल है या नहीं क्योंकि प्रथम सूची के विद्धियार्थियों को ही सबसे पहले फ्री टेबलेट और स्मार्टफोन योजना का लाव मिलने वाला है जिसमें B.A., B.S.C., M.S.C., I.T. मेकेनिकल विधी के सभी इस्टूडेंट सामिल होंगे जिसका आयोजन 25 दिसम्बर से लखनो सहर में सबसे पहले किया जाएगा यहाँ पर सभी विध्यारतियों को इस योजना का लाव लेने का मौका मिलेगा अन जिलो में कब बटेगा उसको लेकर के बात करते हैं जिन में कई सारी उनुवर्षिडी के विद्यारती सामिल होंगा अन सभी उनुवर्षिडी के विद्यारतियों को अगले चरण में Free Tablet में स्मार्टफोन योजना के लाब लेने का मौखा मिल सकता है इस माँ के इस योजना के तीन चरण तयार किये गए है पर्थम चरण में अभ्यारतियों को दिसंबर माह में free tablet मिलेगा स्मार्टफोन योजना का नाम मिलेगा दुतिये चरण में जनवरी महीने में अंतिरतिये चरण में फरवरी महीने में laptop और tablet योजना का नाम मिल सकता है तीन चरड़ों में क्यों मिल रहा है इस पर भी बात की गई है जैसे कि आप सभी को बता है कि उत्तरप्रदेश बहुत बड़ा छेतर है योगियर इतना तोरा जो ये बितरड क्या जा रहा है ये बितरड तीन चरड़ों में इसलिए क्या जा रहा है क्योंकि बहुत बार पूरत करने में तीन चेड़ों में विवाजित करना पड़ा जै तीन चेड़ों में विवाजित करके वितॉल किया गया तो असानी से वितॉल किया जाएगा और सभी students को योजना का लाब उचाने का मौका मिल जाएगा तो इस तरह से आपके लिए भी ये बहुत अच्छी opportunities है और आपको इसके लिए panic नहीं होना है आपको आपकी university के द्वारा या आपकी महाविद्याले के द्वारा message sendi कर दिया जाएगा कि कब आपको कहां मिलने वाला है तो इस सीच पर आपको ध्यान रखना है कि कब आपको कहां पर मिलेगा उसके लिए आपकी university आपको बताएगी ओके आप भी हमारे साथ जुड़े रहिए आप में university का नाम भी मैं comment में बता सकते हैं जिससे कि हम आपके university की बारे में भी update करते रहे कि कौन सी university वालों को पहले मिल रहा है कब मिल रहा है ओके मिल दोस्त तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन चैवारत थेंक्यो बाबाई